Hello and welcome to this new session जहां हम NCERT की बुक के अकॉर्डिंग HOME SCIENCE के फर्स्ट लेसन को स्टडी कर रहे थे। आज जिस टॉपिक को हम करेंगे वो है भारत के परंपरागत व्यवसाय। अपनी कॉपीज साथ रखो, बुक में अगर आपके पास बुक है तो बुक को साथ में रखो और इससे रिलेटेड वीडियोस तो मैं भेज ही रही हूँ, लेकिन हमें NCERT की बुक एग्ज़ाम के पैटर्न को ध्यान में रखते हुए पढ़ना बहुत ज़रूरी है। इसलिए एक बार आप सब अपनी बुक्स को ज़रूर रीड करो। रीड करने से अच्छा कोई भी ऑप्शन नहीं है। तो हम स्टार्ट करते हैं भारत के परंपरागत व्यवसाय। इसमें हम देखें तो कुछ वर्ड्स हैं परंपरागत और व्यवसाय। कौन से देश के? भारत। तो हमारा जो देश है वहाँ की कला और संस्कृति में वो दुनिया के सबसे धनी देशों में से एक है। हमारी कला और संस्कृति इतनी विविध है, इतनी प्राचीन है कि ऐसा किसी भी दुनिया के, विश्व के किसी भी और देश में ऐसी संस्कृति नहीं पाई गई है। तो इस विविधता के होने पर यहाँ टिकाऊ प्रकृति वाले सांस्कृतिक और सामाजिक सहचर्य है। मतलब इतनी सारी हमारे पास इतना कल्चर है। आप देखो हमारे देश में कितनी तरह से कपड़े पहने जाते हैं, कितनी तरह का खाना खाया जाता है, कितनी वैरायटी ऑफ लैंग्वेजेस बोली जाती है, लेकिन उसके बाद भी हम एक सौहार्द है, हम सब इकट्ठा मिल के रहते हैं। तो इस संस्कृति का जो स्थायित्व है वो सामाजिक और सांस्कृतिक प्रथाओं के कारण है, क्योंकि हम मानते हैं कि हमारे सब हमारे भाई बहन हैं और हमें सबके साथ मिलजुल कर रहना है। हमारे देश में कितने विदेशी आक्रमण हुए, कितनी उथल पुथल हुई, लेकिन हमारी संस्कृति और हमारी कला ये दोनों बिल्कुल वैसे ही रहे और इनका कोई कुछ नहीं बिगाड़ पाया। संस्कृति और कला अभी भी हमारी उतनी ही विविध है। अब एक हमारा जो सबसे बड़ा व्यवसाय है हमारे देश का वो है कृषि। कृषि जनसंख्या हमारे देश का एक बड़ा भाग है और करीब सत्तर प्रतिशत लोग जो हैं वो कृषि से एसोसिएटेड हैं, कृषि से रिलेटेड कार्य करते हैं। तो अधिकांश भागों में क्या है, जलवायु परिस्थितियां जो हैं वो कृषि कार्यों के लिए उपलब्ध उपलब्ध हैं। नदियां हैं और उनकी ट्रिब्यूटरीज हैं, तो इससे जो है मानसून है, बारिश है, इस वजह से कृषि से रिलेटेड बहुत सारी जनसंख्या है और सत्तर प्रतिशत तक है। कई सारे ऐसे ऐसे भी लोग हैं जिनके पास भूमि के या तो बहुत छोटे छोटे खंड हैं और या फिर उनके पास उस भूमि का भी मालिकाना हक नहीं है। तो ऐसे में क्या होता है कि जब वो फसल करते हैं तो बस उसका उन्हें एक छोटा सा हिस्सा मिल जाता है, लेकिन वो ज़मीन उनके नाम पर नहीं होती और ये उनके लिए पर्याप्त भी नहीं होता। वो बेचारे किसी तरह इसे बेच कर अपनी ज़रूरतों को पूरा करते हैं। तो ऐसे में क्या होता है, देश के कई भाग ऐसे होते हैं जहाँ पर किसान जो है शहरी बाज़ार में बेचने वाली चीज़ों को पैदा करता है, जिन्हें हम कहते हैं कैश क्रॉप्स। कैश क्रॉप्स का मतलब समझ में आया आपको? कैश क्रॉप्स मतलब नकदी फसलें। नकदी फसलें जिनसे कि आर्थिक फ़ायदा उन्हें होता है, ये होती है नक, नक, नकदी फसलें या फिर कैश क्रॉप्स। अब इसमें आ जाता है जैसे चाय, कॉफ़ी, इलायची, रबड़, ये चीज़ें बेच के उन्हें विदेशी मुद्रा भी प्राप्त होती है और ये ज़्यादा महँगी बिकती हैं, तो लोग इनको उगाना भी शुरू कर देते हैं। इसके अतिरिक्त एक और व्यवसाय है जो कि है मछली पकड़ने का। जो कोस्टल एरियाज़ हैं, जो हमारी तटरेखा जो है बहुत लंबी है, हमारे में पूरा यहाँ से आप देखो साउथ कोस्ट, नॉर्थ कोस्ट और फिर हमारा इस तरह का इतना लंबा कोस्ट है, तो यहाँ पर पूरा मछली पालन से रिलेटेड और मछली पकड़ने के लिए भी कार्य होता है। उसके बाद तीसरा जो है, हमने अभी तक दो तो कर लिए, पहला हमने कृषि किया था और दूसरा हमने मछली उत्पादन। अब हम आते हैं परंपरागत व्यवसायों की तरह, जिनमें हस्तशिल्प एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है और ये जो है अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भी इसकी जो डिमांड है, जो लोकप्रियता है, वो बढ़ती चली जा रही है और ग्रामीण जनता के लिए एक जीविका का बहुत अच्छा साधन है। शिल्प के कुछ उदाहरण अगर आपसे मांगे जाएं तो आप क्या-क्या बताओगे? काष्ठ शिल्प, मिट्टी के बर्तन, धातु शिल्प, आभूषण बनाना, हाथी दांत शिल्प, कंघा शिल्प, कांच और कागज़ के कशीदाकारी, बुनाई, रंगाई और छपाई शैली, मूर्तिकला, टेराकोटा से पकाए हुए बर्तन, शोला पीठ शिल्प, दरी, गलीचे, कारपेट, मिट्टी और लोहे के बर्तन इत्यादि। तो देखो कितने सारे हो गए हमारे पास, दस तो करीब हो ही गए। काष्ठ, काष्ठ शिल्प, मिट्टी के बर्तन, धातु शिल्प, आभूषण बनाना, हाथी के दांत से, जैसे आप अगर आगरा वागरा में जाओगे तो आपको ये मिलेगा, कंघा शिल्प, कांच से बनाना, फिरोजाबाद वगैरह में ये बहुत चलता है। फिर कशीदाकारी, बुनाई, रंगाई, ये तो गुजरात में बहुत चलता है ये वाली शैली शिल्प। फिर मूर्तिकला, टेराकोटा दस, शोलापीठ शिल्प ग्यारह, दरी गलीचे बारह, तेरह, लोहे और मिट्टी के बर्तन चौदह, पंद्रह आपको यहाँ पर हमने लोक कलाएं बताई हैं। तो ये जो हैं चौदह पंद्रह तरह के कुछ उदाहरण हैं, इन्हें आप याद कर लेना, कोई सा भी एक आ सकता है। उसके बाद हर राज्य की अलग तरह की कशीदाकारी है, अलग अलग तरह की वर्क्स हैं। जैसे अगर आप कश्मीर में जाओ तो वहाँ पर पश्मीना का काम होता है और कशीदाकारी होती है। आप अगर गुजरात की तरफ जाओगे तो वहाँ पर आप देखो शीशे से बना हुआ एम्ब्रॉयडरी होता है, कच कच की जिसे हम कढ़ाई कहते हैं वो होता है, टाई एंड डाई होता है। तो ये बहुत सारी विभिन्न प्रकार की बुनाई और रंगाई चलती है। हाथ से बुने हुए भारतीय वस्त्र सदियों से प्रशंसा पाते रहे हैं और ये जो है हमारे दिन हर रोज़ के इस्तेमाल में ख़राब भी नहीं होते और इनकी बहुत डिमांड है। अब यहाँ पर हम कुछ एग्जाम्पल्स देते हैं। बेटा आप ध्यान में रखो कि क्योंकि आपका ऑब्जेक्टिव पेपर होना है, ऑब्जेक्टिव पेपर होना है ना, तो ऑब्जेक्टिव पेपर में क्या होगा कि बहुत हद तक कई बार ये भी हो सकता है इन ऑब्जेक्टिव पेपर्स में कोई पिक्चर आपको दिखाई जाए और कहा जाएगा इस पिक्चर को पहचानो, तो आप उस पिक्चर में पहचानना कि ये उड़ीसा की शोला शिल्प है, कर्नाटक का चन्नपदन की मूर्तियाँ हैं या फिर ये पत्थर की मूर्तियाँ हैं, तो आपको तरीका बताना होगा ये कौन सा है। लेकिन आधुनिक अर्थव्यवस्था में ये जो शिल्प की सामग्री है इसको वैश्विक बाजार तक पहुंचाना ये मुश्किल काम हो रहा है। अब ऑनलाइन मार्केटिंग के ज़रिए और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ज़रिए ये काम बढ़ रहा है, फिर भी हमारी हस्तशिल्प कला जो है इसको प्रोत्साहन की ज़रूरत है। तो परंपरागत रूप से शिल्प निर्माण उत्पादन की विधियाँ, तकनीक और कौशल ये जो है परिवार में पीढ़ी दर पीढ़ी होते हैं। माता पिता बच्चों को सिखाते हैं और बच्चे अपने बच्चों को सिखाते हैं। तो धर्म, जाति और व्यवसाय ये सब हमारे देश में मिले जुले हैं। एक एक जाति के लोग जो हैं वो उसी तरह के काम करते हैं और वो पीढ़ी दर पीढ़ी आगे पहुंचाते चले जाते हैं। तो हमारी जो और भी कई सारे परंपरागत रोज़गार हैं, जैसे शिकार करना, पक्षी और जानवरों को पकड़ना, विदेशी सामान इकट्ठा करना, माला बनाना। आप कहीं भी घूमने जाओ आपको माला मिल जाएंगी। नमक, नमक हमारे देश में बहुत ज़रूरी काम है। उसके बाद रस निकालना, नीर का या ताड़ का रस या शहद का कार्य करना, फिर माइनिंग, खनन का कार्य करना, ईंट और टाइलें बनाना, टाइल के ऊपर पेंटिंग करना, मूर्तियाँ बनाना, पत्थर पे मूर्ति बनाना, ये सब पीढ़ियों से चले आ रहे कार्य हैं। और एक बहुत इंपॉर्टेंट कार्य है पुजारी का, मंदिरों को साफ करना और मंदिरों को सफाई करना, चमड़े के काम करना, हमारे यहाँ इतनी सारी तरह के कार्य हैं। लेकिन हम यहाँ बात अब खास तौर पे करने वाले हैं बुनाई, कशीदाकारी और चित्रण के कार्य की। और इसके साथ साथ पाक प्रणाली, हमारे देश में इतने विविध प्रकार के खाने हैं, छोले भटूरे से लेकर इडली डोसे की आप बात कर लो, अप्पम की बात कर लीजिए आप, भात और मच्छी की बात करिए, ढोकला, खाकड़ा, इतनी तरह के हमारे यहाँ खाने हैं। और जो हमारे यहाँ के मिर्च मसाले हैं, स्पाइसेस, विदेशी लोग तो उन स्पाइसेस को लेके जाते थे, बाहर इतने स्पाइसेस नहीं होते। तो हमारा देश जो है खान पान में भी बाकी सब देशों से भिन्न है और उसमें बहुत ज़्यादा विविधता है। तो अब जो मैं फोटोग्राफ्स की बात कर रही थी, देखो ये कुछ और तकनीकें आ गई भारत की कशीदाकारी। तो ये जो ये जो है कशीदाकारी है, देखिए आप एम्ब्रॉयडरी कर रहे हैं, इसमें नीडल सी होती है, एक सुई सी होती है जिससे कार्य किया जाता है। तो इसमें क्या होता था कि चार हज़ार वर्षों से प्रचलित है, अभी तो आपको याद होगा चार हज़ार साल बहुत सारा टाइम होता है। तो ऐतिहासिक दृष्टि से क्या होता है कि जो कलाकार और शिल्पकार हैं इन्हें दो मुख्य जगहों से संरक्षण मिलता था। एक तो विभिन्न राज्यों के राजसी जो शासक होते थे या फिर धार्मिक उपासना। आप अगर मंदिरों में जाओ तो देखो उनकी दीवारों पर, मंदिर ये होगा तो उनकी छत और दीवारों पर यहाँ पर पूरे में कशीदाकारी की गई है, यहाँ पे अलग अलग तरह के डिज़ाइंस बनाए हैं। ताजमहल देख लो आप, कोई भी फोर्ट देख लो। और उसके बाद राजा के जो महल थे, महलों में आप जाओ वहाँ पर अलग अलग तरह की पेंटिंग्स हैं, उनके जो कपड़े होते थे उसमें अलग अलग तरह के काम होते थे। और ये जो हैं उस समय की जो संस्कृति थी, उस समय की जो समाज था, जो पूजा की प्रवृत्ति थी, इन सबको दिखाया जाता था इन कामों के थ्रू। तो जैसे अलग अलग तरह के पैटर्न्स थे जो हमारे भगवान जिस जिस तरह से उनकी पूजा करते थे, मकबरे हों या महल हों या समाधि हो, इन सब पर पत्थरों पर दिखाया जाता था। कांस या चांदी में या टेराकोटा और लकड़ी में भी अलग अलग तरह की प्रतिमाएँ दिखाई जाती हैं और उन प्रतिमाओं से हम उस समय की स्टडी भी कर सकते हैं कि उस समय लोग किस तरह के कपड़े पहनते थे, किस तरह के राजा होते थे, कैसे वो समाज चलाते थे, पूजा पाठ किस तरह का होता था और इस तरह से हमें अंदाज़ मिलता है कि कैसा समाज था। अब देखिए हमारे पास कुछ और तरीके आ रहे हैं कि और कोई पिक्चर आ रहे हैं। ये तो आप सभी पहचानते होंगे, ये महाराष्ट्र का warli art है, ये बहुत ही फेमस है और इसमें देखो ज़्यादातर लाइन वाले फिगर्स होते हैं जिसमें हमारे दो ट्रायंगल्स होंगे ऊपर ऐसे होगा। और ये ये warli art है। कठपुतली ये कहाँ पे होता है? राजस्थान और गुजरात में। तो परंपरागत जो व्यवसाय हैं ये हमारे समृद्ध धरोहर होते हुए भी आधुनिक संदर्भ में कला की ये कृतियाँ धीरे धीरे जो हैं कम पसंद की जा रही हैं। लोग जो है मशीनों से बनी चीज़ों को पसंद कर रहे हैं, ये थोड़ी महंगी होती हैं, हाथ से बनती हैं और इसलिए शिल्पकारों की जो आय है ये कम होती जा रही है। और जो ट्रेडिशनल आर्ट्स हैं लोगों को उसके बारे में ज़्यादा समझ नहीं है, पकड़ नहीं है, तो वो इस पर इतने पैसे खर्च नहीं करते। तो कुछ और भी कारण हैं जैसे निरक्षरता हो गया, सामाजिक आर्थिक पिछड़ापन हो गया, भूमि सुधार लागू नहीं हो पा, भूमि सुधार जो है वो लागू नहीं हो रहे हैं, अकुशल वित्तीय और विपणन प्रणाली, मतलब लोगों को इन कामों के लिए पैसे नहीं मिल पाते हैं। तो ये सारे जो कारण हैं उसकी वजह से संसाधनों का कम होना और ये जो इनकी वजह से हमारा जो हस्तशिल्प है वो पूरी तरह से आगे नहीं बढ़ पा रहा है। अब ये एक दो और हैं। केरला का नारियल शिल्प, नारियल शिल्प मतलब जो नारियल, केरला में आपको पता है तटीय क्षेत्र है, कोकोनट बहुत होता है, तो ये उससे बनाया हुआ है, उसकी शेल से। आसाम में बांस, बांस के और भी बहुत तरह के बर्तन बनाए जाते हैं, टोपियां बनाई जाती हैं, ट्रेस मिलेंगी आपको। तो आपने कितनी तरह के कार्य कर लिए, देखो असम का बांस शिल्प कला हो गया, केरला का नारियल शिल्प कला हो गया। बेटा इन सब की फ़ोटोज़ को अच्छे से पहचान लेना, ठीक है, कोई सी भी आ सकती है। कठपुतली शिल्प हो गया, महाराष्ट्र का warli art हो गया, कशीदाकारी हो गया, उसके बाद उड़ीसा का शोला शिल्प हो गया, कर्नाटक का चन्नपटन हो गया और पत्थर की मूर्तिकला। ये सारी फोटोग्राफ्स आपको दी हैं, कोई सी भी फोटो आपसे पूछी जा सकती है, ठीक है। इस अब इसके बाद क्या-क्या क्वेश्चंस हो सकते हैं इसमें कि हमारी हस्तशिल्प कला कौन-कौन सी है, आपको पहचानने को दिया जा सकता है। उसके बाद पहचानो कह सकते हैं। उसके बाद फोटो के साथ आपसे ये भी पूछा जा सकता है चुनौतियाँ क्या-क्या हैं, समस्याएं क्या-क्या हैं, और ये भी पूछा जा सकता है कि इनका उपाय क्या है कि इनको आगे बढ़ावा मिल सके। तो आपको ऑब्जेक्टिव के हिसाब से तैयारी करनी है और ज़्यादा थ्योरी के हिसाब से नहीं पढ़ना है, ओके। तो ये सब जो है एक ज़बरदस्त चुनौती सामने लाता है जिसमें देसी ज्ञान, जानकारी तथा कौशल जो तेज़ी से अपना आधार खोते जा रहे हैं उनके पुनरुद्धार की ज़रूरत है। तो इसके लिए हम क्या-क्या कर सकते हैं, जो मैंने कहा था उपाय क्या-क्या हैं। नए डिज़ाइन सोचें, नए डिज़ाइन जो आज की पीढ़ी को आकर्षित करें। संरक्षण और परिष्करण, हमें अपने सारी हस्तकला को संरक्षण करना चाहिए। नीतियाँ ऐसी लानी चाहिए कि इन सब शिल्पकलाओं को बढ़ावा मिले। पर्यावरण हितैषी कच्चे माल का उपयोग, अब मार्केट में जो सामान मशीनों से बनता है वो ज़्यादातर पर्यावरण उपयोगी नहीं होता, तो हमें ये प्रमोट करना है कि ऐसी चीज़ों का उपयोग किया जाए जो पर्यावरण संबंधी हो। जैसे नारियल शिल्प है, इसमें देखो आप सिर्फ वेस्ट यूज़ हो रहा है, हम इसकी जगह प्लास्टिक इस्तेमाल करते हैं, वो कितना पर्यावरण के लिए नुकसानदायक है। फिर इसकी अच्छी सी पैकिंग और प्रशिक्षण लोगों को दिया जाए कि किस तरह से इसमें दाम कम किए जा सकते हैं और इसे बौद्धिक संपदा के रूप में माना जाए। इसे हम कहते हैं आईपीआर। बेटा ध्यान रख लो इन सब चीज़ों को, कुछ भी आ सकता है। आईपीआर का मतलब हो गया इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स। क्या है ये? Intellectual property rights. और हिंदी में हम क्या कहते हैं इसे? बौद्धिक संपदा, बौद्धिक संपदा अधिकारी। तो ये क्या है, हमने जो भी बनाया है उस पर एक तरह से जैसे पेटेंट होता है ना, तो हमने अगर कोई चीज़ इन्वेंट करी है तो उस पर हमारा अधिकार है। इन सब के लिए हमें नियम कानून लाने चाहिए, नीतियाँ ऐसी लानी चाहिए जो इसको बढ़ावा दे। और आधुनिक युवा और समुदायों में इसके लिए जो है लोगों में पहचान बनाई जाए, उन्हें जागरूक किया जाए कि हम ऐसी आर्ट को, अपने हस्तकला को प्रमोट करें। इन प्रयासों से जो जागरूक और जो हमारी ग्रामीण जनता है उसकी आय भी बढ़ेगी, लोग गाँव की तरफ कमाएंगे। और बहुत सारी ऐसी समस्याएं हैं जो कि इकोनॉमिक हैं, लेकिन फिर भी हमारे देश के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसके लिए सामूहिक प्रयासों की ज़रूरत है। तो हो सके तो अगली बार आप भी ध्यान रखो कि अपनी हस्तशिल्प कला को प्रोत्साहन दो और उसको पहचानो। तो लोकतांत्रिक वातावरण में पदानुक्रम अथवा जाति आधारित कार्य विभाजन के बिना विविधता बनाए रखना ज़रूरी है। मतलब जिसको जिस फील्ड में इंटरेस्ट है उसे वो करने को मिले, ना कि जो उसकी परंपरा कहती है। तो ये जो क्रियाकलाप है आपको ये ध्यान नहीं रखने हैं, बस आपको बहुत इंपॉर्टेंट है कला को पहचानना आना चाहिए और उससे रिलेटेड अगर आपसे पूछा जाए ये कौन सी कला है तो आप वो बता पाओ, ठीक है। अब इसके, इससे आगे की बुक के बारे में हम अगली क्लास।